हेलो।
सर मैं do aur do pyaar dating service से बोल रही हूँ। क्या आपको इस डेटिंग सर्विस में इंटरेस्ट है?
जी नाम तो बड़ा इंटरेस्टिंग लग रहा है आपका। किस तरीके की सर्विसेज ऑफर करते हैं ये?
अगर आपको लड़कियों में ही दिलचस्पी है तो हम आपको लड़कियों से मिलवाते हैं, प्रोफाइल्स भेजते हैं और आप अगर प्रोफाइल अप्रूव कर देते हैं तो फिर उन लड़कियों के साथ आप डेट पर जा सकते हैं।
जी बिल्कुल, लड़कियों में तो इंटरेस्ट ही इंटरेस्ट है, कोई प्रॉब्लम ही नहीं है। आप, मैं तो इंटरेस्टेड हूँ।
आपका नाम?
जी मेरा नाम सनी।
सनी। अच्छा, कहीं आप दियोल खानदान से नहीं है ना?
नहीं नहीं जी, देवल खानदान से नहीं हूँ जी।
नहीं, क्योंकि वो तो शादीशुदा है इसलिए पूछा मैंने, पर आप तो सिंगल लगते हैं मुझे।
नहीं नहीं, मैं बिल्कुल सिंगल हूँ, कोई कोई ऐसा कुछ भी नहीं है।
अच्छा, तो बताइए कि आपके क्या क्राइटेरिया हैं, किस तरह की लड़कियों को आप डेट करना पसंद करेंगे?
अ, सुंदर होनी चाहिए, थोड़ी लंबी होनी चाहिए और मतलब मजा आए जिसको डेट करके।
आपसे छोटी हो तो भी चलता है?
<laughs> एट the end लड़की होनी चाहिए जी।
ये आपने क्लैरिफाई कर दिया, बहुत अच्छी बात है, क्योंकि आजकल हमारे पास हर तरह के रिक्वेस्ट आते हैं, आप समझ सकते हैं ना। अच्छा सनी, मैं आपसे एक बात सच सच बताना चाहती हूँ। एक्चुअली मैंने आपको चेकआउट किया इंस्टा पे और सच बताऊँ तो <laughs> मैं खुद आप में इंटरेस्टेड हूँ।
अच्छा। जी कोई दिक्कत नहीं है, मैं भी इंटरेस्टेड हूँ, आपकी तो आवाज़ भी इतनी प्यारी है।
ओह thank you. अगर मैं आपसे कहूँ कि मैं आपसे प्यार करती हूँ तो क्या आप मेरे लिए कुछ भी कर सकते हैं?
जी कुछ भी कर दूंगा, आप बस बताओ क्या करना है।
क्या आप मेरे लिए ताजमहल बनवा सकते हैं?
जी ताजमहल से भी अच्छा ताजमहल बनवाऊंगा, बहुत कॉन्ट्रैक्टर है मेरे जान पहचान के वैसे।
मैं होटल की बात नहीं कर रही हूँ।
जी नहीं, मैं शाहजहां वाले ताजमहल की बात कर रहा हूँ, उससे भी अच्छा बनवा दूंगा।
हाँ, वैसे मेरा नाम मुमताज़ है इसीलिए पूछा मैंने।
अरे मुमताज़ जी, आपकी आवाज़ भी बहुत अच्छी है और ताजमहल भी मुमताज़ के लिए बनाया गया था, मैं भी अपनी मुमताज़ के लिए बनवा दूंगा।
क्या आप मेरे लिए दुनिया से लड़ सकते हैं?
अरे पूरी दुनिया से लड़ जाऊंगा, मैं तो बचपन से बहुत लड़ाका हूँ, मेरे घर वाले अभी भी कहते हैं कि लड़ाई मत करना, लेकिन आपके लिए मैं सबसे लड़ूंगा।
क्या आप मेरे साथ शॉपिंग पे चल सकते हैं?
जी शॉपिंग पे चलूंगा, आपके बैग उठाऊंगा, आपके पीछे पीछे चलूंगा, आप जिस स्टोर में जाओगे उस स्टोर में जाऊंगा, आप जो बोलोगे वो दिलाऊंगा। Credit card, debit card, bank account, IFSC code भी ले लेना आप।
एक और आखिरी सवाल पूछ लूं?
इतने सवाल क्यों पूछ रहे हो आप, अब तो मिल ही लेते हैं।
पर बस आखिरी सवाल, लास्ट लास्ट क्वेश्चन। हाँ, ये सब जो हमने बातें की है वो
जी पूछिए पूछिए।
तुम्हारी वाइफ को बता दें?
हे- हेलो हेलो, कौन भाई? भाई साहब हेलो हेलो।
सनी?
हाँ हाँ भाई, भाई साहब हेलो, कौ, कौन?
नहीं नहीं, तुम बताओ ना, तुम्हारी वाइफ को बता दें ये सब? मुमताज़ के लिए ताजमहल बनवाना है तुमने?
अरे भाई, भाई साहब गलती हो गई भाई साहब, दीदी बोल दूंगा मैं, मुमताज दीदी, सॉरी। हेलो हेलो भाई यार
नहीं, शॉपिंग पे लेके चलना है ना, शॉपिंग पे लेके जाना है तो वाइफ को लेके जाओ, समझे?
कहीं नहीं ले जाऊंगा भाई, सिर्फ वाइफ को ले जाऊंगा, गलती हो गई उसे मत बताना।
नहीं नहीं, एक ही जगह ले जाओ, थिएटर ले जाओ, 19 अप्रैल को do aur do pyaar पिक्चर दिखा देना उनको। क्या समझे?
दो, जी समझ गया, do aur do pyaar पिक्चर दिखा दूंगा मैं उनको, बट आप कौन? हेलो।
सनी यार तुम हो तो बेकार आदमी, पर तुम्हें बता ही देते हैं फिर भी कि <laughs> मैं रेडियो मिर्ची से pankit बात कर रहा हूँ।
और मैं हूँ vidya balan.
अरे विद्या दीदी मैं आपका बहुत बड़ा फ़ैन हूँ।
अरे भाई सुनो, अब इतना भी ओवर कॉम्पेंसेट मत करो, हम समझ गए, बस ध्यान रखो और आगे से ऐसे कॉल पे कोई सर्विस नहीं लेनी, समझे?
बिल्कुल भाई साहब अब कभी किसी के साथ नहीं करूँगा।
थैंक यू. और आप सब भी जाके मूवी देख के आइए वाइफ के साथ।
गर्लफ्रेंड के साथ, दोनों के साथ। <laughs>